दिल की आवाज भी सुन में इसकुछ लोग मुझसे मिलने की लिए आ रहा हैं चलिए मैं भी आपको इनसे मिलवाता हूं। यह सब मेरे दोस्त हैं, मेरे फैन्स हैं, मेरे चाहने वाले हैं, तो इन में आप देख रहे हैं, तो मेडम, आप настолько जो देखती हैं। अप देखेरा हैं यह मेरे पैंस है मुझे बहुत खुशी हुई है कि एलोग मुझे मिलने की लिए ऐ अपको तो मेरे वीडियो शेर भी करती ही नहीं करती हैं आप वहां संदे जवीदो आज अपसे विले तक पूचे बहुत फुशी हुई आप निगरती हो यह लाइक उपकर शेयर हुआ लिखना फ्लीज है यह देखे यह इनकी बहन है यह माता जी है इनकी पूरा परिवार मेरे थात आज मोची है यह माता जी माता जी मेरे लिए आप दू आप सूर लेके आप शुरू करो लेकिन एक चीज इसका सूर बहुत पक्का है बहुत मतलब शौक है कि नोट पे शुरू किया था उस नोट पे खुतम किया ये मेरे को बहुत अच्छा लगा जमाने पे न जा अगर आपको सूर दिया जाए तो क्या होगा और फिर मुझे सूर दिया गया और सूर देने के बाद जब मैंने गाना गया तो वो रातो रात वाइरल हो गया और गाना वाइरल होने के बाद फिर मेरे पास मुझे चाहने वाले प्रैंस की एक लंबी लाइन लग गई और वही लाइन आप यहाँ पर देख रहे हैं, मेरे साथ जो लोग मौजूद हैं, यह मुझे प्यार करते हैं बलकि मेरे पन मेरी कलाकारी को भी बहुत प्यार करते हैं और मेरे वीडियो को बड़े शौक से और बड़ी महपत के साथ देखते हैं यही लोग मुझे से मिलने आये हैं और मुझे मेरी जिन्दगी में जो बदला हुआ है वो यही है कि लोग मुझे पहले से ज्यादा जानने लगे हैं और मुझे से मिलने के लिए आने लगे हैं और मुझे बड़ी खुशी होती है इन लोगों से मिलकर इनके साथ अपने खुशियां बाट कर बहुत ही अच्छा महसूस होता है मुझे जी हाँ सर मेरी पहली और आखरी मन्जील मेरा पहला और आखरी सफर मैं ये चाहता हूँ संगीत के साथ हूँ जो भी आप कर रहे हो आप में बात डेफिनिटली है तो आपने मुझे एक अजीब से एक विडम मना में डाल दिया है हेलो मेरे प्यारे दोस्तों मैं सली महमाद फिल्मोगरा के 7-8 ते आज मैं घूमने आया हूँ तो यहाँ पर मैं कभी कभी निकलता हूँ तो कुछ मेरे प्रेंट से आज मेरे साथ नहीं है मैं बिल्कुल अकेला हूँ एक है मेरे साथ मेरा प्रेंट बस खाली तो यहाँ पर जब मैं घूमने के रिए आया मुझे कुछ ऐसे लोग मिल गया जो मुझे जानते हैं मेरे चैनल से वाकिते हैं मेरे गانों को देखते हैं मेरे वीडियो को देखते हैं तो आज मैं चली आपको अपने fans से मिलवाता हूँ मेरा पहला और आखिरी सपना रफ़ी साहब के गीतों को गाना और उन्हें पूरी दुनिया तक पहुचाना आज की जनरेशन रफी साहब के गीतों से दूर है लेकिन मैं ये चाहता हूँ और मैं ये करके ही रहूँगा रफी साहब के गाए हुए गीतों को नौ जवानों तक पहुचाना ये मेरा लक्षे है मुझे पता नहीं कि आगे आपका क्या होगा सूर दो मैं हविखत हूँ ये एक रोज दिखाऊंगा तुझे आज बुरा नी राहूं से मुझे आपका ये डर पहले तो निकालना थे बेगुनाही पे मुहाबत की जब ही भी गाओ सूर पकड़ के गाओ रुलाओंगा तुझे तो रहना चीए कि आप कर पाओगे कि नहीं एक मुखडा गाओ अब जब सदा संग रहे ना को तो बैट उसिंके साथ राही मनवा दुख की चिंता क्यूं सताथी है मैं इंडियन आइडियल में आना चाहता था और अब जब मुझे यहाँ पर पार्टिसिपेट करने का मौका मिला है तो मैं जान लगा दूँगा अब पूरी मेहनत के साथ इस मंच पर अपनी प्रतिभा बिखेरूंगा ये बात अलग है के मेरी प्रतिभा लोगों को पसंद आए या ना आए पर मैंने कोशिश की है और उम्मीद करता हूँ के मेरा प्रया सफल हो ये वाज में सच में कुछ स्पेशल लग रहा है तेरे शादी पे दूँगा कल का दिन था कोई भी मुझे नहीं जानता था घर में बैट कर गाने गाना या फिर किसी की शादी में गाना या फिर दोस्तों की फर्माईश पर उनके सामने गाने गाना बस इतना ही करता था मैं फिर एक दिन मेरी जिन्दगी में आया जब किसी ने मुझसे कहा सलीम भाई आप फेस्बुक पर गाना अप्लोड कीजिए मैं आपका चैनल बना देता हूँ यूटूब पर आप उसमें गाने अप्लोड कीजिए मैंने भी सोचा चलो करके देखते हैं क्या होता है इससे पहले तो किसी ने कोई रिस्पॉंस ही नहीं दिया लोग गाना सुनते से और चले जाते थे पर मैं उस दोस्त का शुकर गुजार हूँ उसने मुझे दुनिया के सामने प्रेजेंट किया मैंने अपना एक छोटा सा यूटूब चैनल बनाया और छोटे-छोटे गाने उस पर अप्लोड करने लगा तो फिर अब तो आगे अब खुली के लेंगे यह परफॉमंस हिक से ज़्यादा लिख